हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैथ की वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर डिस्काउंट यानी कि बटा। डिस्काउंट से बहुत सारे क्वेश्चन आपके Railway एग्जाम में और भी बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर को बहुत ही आसान से तरीके से समझाऊंगा, आपको ज़रूर समझ में आएगा अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, अपने दोस्तों को शेयर करिए और अगर आप चाहते हैं इन सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन लेना तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पहुँचने स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों डिस्काउंट चैप्टर में आपको सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी हम डिस्काउंट निकालेंगे, डिस्काउंट परसेंटेज निकालेंगे, वो हमेशा एमआरपी पर यानी कि मैक्सिमम रिटेल प्राइस, अगर हिंदी में बोले तो अंकित मूल्य पर ही निकालेंगे। यानी कि अगर आपको बोला जाए कि एक टीवी का प्राइस एक हज़ार रुपये है और आपको उस पर दस परसेंट का डिस्काउंट देना है, तो जो एक हज़ार रुपये है वो मैक्सिमम रिटेल प्राइस अगर उसका है तो उस एक हज़ार पे आप दस परसेंट की छूट देंगे, उसके बाद जो आएगा वो सेलिंग प्राइस आएगा। हमेशा ध्यान रखें, जब भी छूट देंगे, डिस्काउंट देंगे, वो एमआरपी पर देंगे, ना कॉस्ट प्राइस पे दिया जाएगा ना आपका सेलिंग प्राइस पे दिया जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात थी, बस इसी रूल को हम फॉलो करते हुए सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा बहुत ही आसानी तरीके से। और देखिए दोस्तों, इससे पहले जितने भी मैथ की, REASONING की, ऑनलाइन टेस्ट की वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, उनकी मैंने playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राहुल ने एक रेडियो पंद्रह परसेंट छूट पर पाँच सौ दस रुपये में खरीदा, तो बताओ उसका अंकित मूल्य क्या है। देखिए सबसे पहले आपसे क्या पूछा, अंकित मूल्य यानी कि एमआरपी, इंग्लिश में बोलते हैं एमआरपी, हिंदी में बोलते हैं अंकित मूल्य। राहुल ने एक रेडियो खरीदा पंद्रह परसेंट की छूट पर, पंद्रह परसेंट की छूट पर खरीदा दोस्तों, इसका मतलब जो उसने ये प्राइस, ये पाँच सौ दस रुपये पेड किए हैं, ये उस वस्तु का सेलिंग प्राइस होगा। ठीक है, क्योंकि जितने में वो खरीदेगा एक दुकानदार के लिए वो चीज़ सेलिंग प्राइस बन जाएगा। तो उसने वो पंद्रह परसेंट की छूट पर खरीदा, इसका मतलब इसने पिचासी परसेंट पर खरीदा होगा। तो कितने, ये जो पिचासी परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच सौ दस। दोस्तों हमेशा ध्यान रखिएगा, डिस्काउंट वाले चैप्टर में एमआरपी को हम हंड्रेड परसेंट मानते हैं, तो एमआरपी हमारी हंड्रेड परसेंट रहेगी। पूछा जा रहा है उसका अंकित मूल्य क्या है। अगर आपको पिचासी परसेंट की वैल्यू पता चल गई पाँच सौ दस है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या रहेगी, बस सीधा सीधा पाँच सौ दस को पिचासी से भाग करिए और सौ से गुणा कर दीजिए, ये जाएगा छः बार और छः की सौ में कर देंगे तो एमआरपी आपकी छः सौ रुपये आ गई। ठीक है दोस्तों, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। दोबारा से एक बार और बता देता हूँ, राहुल ने एक रेडियो पंद्रह परसेंट की छूट पर पाँच सौ दस रुपये में खरीदी, राहुल जितने इसे 510 रुपये में खरीदेगा, दुकानदार के लिए यही प्राइस 510 सेलिंग प्राइस होगा। इसका मतलब ये 510 रुपये में जब राहुल ने खरीदी होगी तो ये 15% की छूट पे, इसका मतलब ये दुकानदार के लिए सेलिंग प्राइस रहा होगा, और इसने 15% की छूट दी तो इसका मतलब ये जो 510 ये 85% के इक्वल रही, वैल्यू इक्वल रही होगी, क्योंकि एमआरपी हमारी 100% होगी। तो अगर 85% की वैल्यू आपको मिल गई तो 100% की इजली निकाल लेंगे। ठीक है, चलिए अभी और क्वेश्चन देखेंगे तो सब कुछ समझ में आएगा। एक क्वेश्चन और देखते हैं ऐसे ही। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य 1920 रुपये है। विक्रय मूल्य यानी कि अब की बार आपको सीधा सीधा दे दिया कि सेलिंग प्राइस आपको उन्नीस सौ बीस रुपये है तथा दिया गया बटा यानी कि डिस्काउंट चार परसेंट है। अगर डिस्काउंट चार परसेंट दिया गया है तो दोस्तों एमआरपी के बाद सेलिंग प्राइस आता है। ठीक है, यानी कि जब आप डिस्काउंट दे देंगे उसके बाद ही चीज़ को सेल करेंगे, वही आपका सेलिंग प्राइस होगा। तो आपने चार परसेंट का डिस्काउंट दिया, इसका मतलब आपकी एमआरपी हंड्रेड परसेंट थी, आपने उसमें चार परसेंट का डिस्काउंट दिया तो सेलिंग प्राइस कितनी होगी, नाइन्टी सिक्स परसेंट। ठीक है, सेलिंग प्राइस आपकी 96% है और ये किसके इक्वल हो जाएगी, 1920 रुपये के, क्योंकि आपने इस वस्तु को 1920 रुपये में खरीद सेल किया है। तो 1920 रुपये की वस्तु जो है वो 96% के इक्वल होगी। आपसे पूछा क्या जा रहा है अंकित मूल्य, तो आप 100% की वैल्यू फिर से वैसे ही निकालेंगे, 1920 को 96 से डिवाइड कर देंगे और 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जाएगा 20 टाइम, और 20 की 100 में करेंगे तो 2000 इज़ द राइट आंसर. ठीक है दोस्तों, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कई बार आ जाते हैं। आई होप कि आपको ये दूसरा क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। देखिए एक ये क्रमिक बटे वाला आता है, यानी कि लगातार जो आप डिस्काउंट देते हैं, यानी कि 10% तथा 5% के दो क्रमवार बटे किस एक मात्र बटे के सम्मिलित होंगे, यानी कि आपको, आपको किसी वस्तु पर 10% का और 5% के दो अलग-अलग डिस्काउंट देने हैं। पूछा जा रहा है अगर एक ही डिस्काउंट देना पड़े तो इन दोनों को मिलाकर कितना डिस्काउंट, एक डिस्काउंट देना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप करेंगे इफेक्टिव परसेंटेज वाला जो हम निकालते हैं, इफेक्टिव परसेंटेज वाला रूल अप्लाई करेंगे, x plus y plus x into y. देखिए यहाँ पे अगर डिस्काउंट की बात की जा रही है तो ये सारे के सारे हम माइनस में वैल्यू लिखेंगे। भाई 10% का डिस्काउंट, 5% का डिस्काउंट। डिस्काउंट मीन्स होता है अगर कोई दुकानदार है वो डिस्काउंट देता है तो उसके लिए वो चीज़ प्रॉफिट हुई या लॉस हुई, लॉस हुई ना। अगर वो अपनी चीज़ को घटा के बेच रहा है तो उसके लिए लॉस हुई। तो जब भी लॉस होता है तो उसे हम माइनस लिखते हैं, जब भी प्रॉफिट होता है तो उसको प्लस लिखते हैं। तो यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि एक बटा कितना होगा दोनों को मिला करके। तो देखिए x plus y plus x into y ये हम कर लेंगे, तो यहाँ पे माइनस दस और माइनस पाँच, फिर माइनस दस मल्टीप्लाई माइनस पाँच, तो माइनस दस माइनस दस कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, यानी कि प्लस हो जाएंगे। और माइन ये आपका जीरो से जीरो कट जाएगा और ये आपका जीरो से माइनस पाँच को डिवाइड करेंगे दस से मतलब तो ये पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो पंद्रह में से पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो दो, दोस्तों फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि दो अलग अलग बटे ना दे करके अगर मैं फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट का एक ही डिस्काउंट दे दूं तो वो इन दोनों डिस्काउंट के इक्वल होगा। समझ में आ गया दोस्तों? ये तो थी दो डिस्काउंट की बात। अगर लगातार तीन डिस्काउंट देने पड़ जाएं, जैसे ये वाला क्वेश्चन है पच्चीस परसेंट, बीस परसेंट तथा दस परसेंट के तीन क्रमवार बटे के सम्मिलित एकमात्र बटा, यानी कि एक डिस्काउंट आपको लेना है, तो इसमें भी हम इफेक्टिव परसेंटेज का ही रूल अप्लाई करेंगे। बट ध्यान रखिएगा इसमें पहले इन दो में अप्लाई होगा, फिर जो भी इन दोनों का परसेंटेज आएगा फिर नेक्स्ट इन दोनों में अप्लाई होगा। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं। तो इन दोनों में अप्लाई करेंगे, क्या करेंगे, पच्चीस माइनस के पच्चीस माइनस के बीस, ठीक है, और फिर माइनस के पच्चीस गुना माइनस के बीस। अब देखिए दोनों प्लस हो जाएंगे, कितना हो जाएंगे पैंतालीस, और ये देखिए पच्चीस चौका सौ और चार से जाएगा पाँच, यानी कि माइनस के फाइव ये हो गया। तो पैंतालीस में से आप माइनस फाइव करेंगे तो फोर्टी परसेंट आ गया। यानी कि पहले दो जो डिस्काउंट है, ये दो क्रमिक बटे हैं, इनका तो ये तो हो गया चालीस परसेंट। अब चालीस परसेंट और दस परसेंट का फिर से इफेक्टिव परसेंटेज अप्लाई करेंगे तो कितना होगा, चालीस माइनस चालीस माइनस दस माइनस चालीस मल्टीप्लाई माइनस दस, जीरो से जीरो कट जाएगा और चार, तो कितना होगा चालीस और दस पचास, और पचास में से चार जाएंगे तो फोर्टी सिक्स परसेंट आपका ये राइट आंसर आ जाएगा। यानी कि अगर आप ये तीन बटे ना दे करके पच्चीस बीस और दस का तीन बटे ना दे करके एक फोर्टी सिक्स का डिस्काउंट दे दे फोर्टी सिक्स परसेंट का, तो ये तीनों बटे के इक्वल होगा, तीनों डिस्काउंट के इक्वल होगा। ये वाले क्वेश्चंस दोस्तों कई बार एग्जाम में देखे जाते हैं, और Railway में तो खासकर ये जो क्रमिक बटे वाला आता है, ठीक है, क्रमवार बटे वाला, यानी कि लगातार तीन डिस्काउंट दो डिस्काउंट वाला, ये क्वेश्चन कई बार देखने को मिल जाता है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला जा रहा है एक व्यक्ति अपने सामान पर 25% मूल्य बढ़ाकर अंकित करता है। देखिए एक व्यक्ति अगर अपने सामान पर 25% का मूल्य बढ़ाकर अंकित करेगा तो कॉस्ट प्राइस, अभी देखिए अब यहाँ पे कॉस्ट प्राइस हमारी 100% रहेगी, बट एमआरपी बोला जा रहा है 25% बढ़ाकर रखता है। ध्यान रखिएगा मैंने बोला था आपको एमआरपी 100% होता है, बट जब क्वेश्चन में ये बोला जाएगा कि एक व्यक्ति अपने सामान पर 25% मूल्य बढ़ाकर रखता है, अंकित करता है, मूल्य बढ़ाकर अंकित करता है, यानी कि अंकित मूल्य बढ़ाता है, तो आपकी सीपी 100 रहेगी और उसका 25% बढ़ा के आप रखेंगे एमआरपी। ठीक है, फिर बोला जा रहा है वह अंकित मूल्य पर 25% की छूट देता है, तो बताओ ऐसी अवस्था में दुकानदार को कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। आप 25% की छूट देंगे, छूट किस पे दी जाती है, मैंने आपको सबसे पहले यही बात बताई थी एमआरपी पर। तो 125 पर आप 25% की छूट देंगे दोस्तों, कितना है 31.25। अब 31.25 आप 125 में से माइनस करके लिखिए तो कितना आएगा, यानी कि आपने सौ रुपये की चीज़ को एक बस समझने के लिए, सौ रुपये की चीज़ को आपने एक सौ पच्चीस रुपये इसका प्राइस रखा, एक सौ पच्चीस रुपये प्राइस रख करके आपने पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दिया और जब एक सौ पच्चीस में से इकतीस पॉइंट पच्चीस माइनस करेंगे, पच्चीस परसेंट निकाल करके इसका, तो ये ninety three point seventy five आ जाएगा, तिरानवे पॉइंट सेवन फाइव आपका ये आ गया सेलिंग प्राइस। तो आप ये देखिए, बोला जा रहा है कि बताओ ऐसी अवस्था में दुकानदार को कितना प्रतिशत लाभ या हानि होगी। तो इसको हानि हुई है, सौ रुपये की चीज़ को इसने 93.75 में बेच दिया, यानी कि 100% की चीज़ को इसने 93.75% में बेच दिया, तो 6.25% का इसको लॉस हुआ है। तो ये हो जाएगा राइट आंसर। समझ में आया कैसे किया मैंने क्वेश्चन? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा हाई लेवल क्वेश्चन नहीं आने वाला है Railway में, मेरा विश्वास करिए, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चंस पहले मैं उठा के लेकर आया हूँ जो एग्जाम में ऑलरेडी आ चुके हैं। ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। चलिए एक और देखते हैं इसी टाइप का क्वेश्चन। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक विक्रेता अपनी वस्तुओं पर लागत कीमत से 30% अधिक मूल्य अंकित करता है। अपनी लागत मूल्य पर 30% अधिक अंक, अधिक मूल्य अंकित करता है, यानी कि लागत मूल्य क्या होती है, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस पे वो 30% अधिक अंकित मूल्य करता है, यानी कि एमआरपी उसकी होगी एक सौ तीस पर, एक सौ तीस परसेंट। फिर बोला जाए किंतु नगद भुगतान के लिए 15% की छूट देता है। 15% की छूट देता है तो किस पे दी जाएगी छूट, ये 130 पर दी जाएगी। तो 130 पर आपने 15% निकाला तो ओवरऑल आपका कितना है 39.2, यानी कि 19.5 इतनी आपने छूट दे दी। 130 का 15% निकालेंगे दोस्तों, ठीक है, ये आपका कितना आ जाएगा 19.5। अब ये 19.5 आपने एमआरपी में से माइनस करेंगे, 130% में से 19.5% माइनस करेंगे तो 110.5 आ गया। यानी कि अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है छूट देता है तो सौदे में उसका लाभ प्रतिशत बताइए। 100% की चीज़ को उसने 110.5% में बेच दिया तो कितने का प्रॉफिट हुआ, 10.5% का। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका था वैसा ही क्वेश्चन जैसे हम ऊपर करके आए। I hope कि आपको ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। जब भी आपसे ये बोला जाए कि एक विक्रेता अपनी वस्तु पर, वस्तु पर लागत कीमत से, लागत कीमत का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस, यानी कि क्रय मूल्य, कितने में उसने खरीदी थी, कितनी उसकी लागत थी, उस पे वो 30% अधिक मूल्य अंकित करता है, यानी कि 30% मूल्य वो बढ़ाकर का एमआरपी रखता है। ठीक है, कभी भी आप देखना कोई भी चीज़ खरीद के लेके आओगे आपको एमआरपी पे बहुत कम चीज़ें मिलती है, ठीक है ना, जितना उसमें मैक्सिमम रिटेल प्राइस लिखा होता है उससे कम में ही चीज़ें मिलती हैं, देखा है ना। तो वही चीज़ है यहाँ पे कि आपने सीपी को उसमें एमआरपी हमेशा सीपी से बड़ा ही रखा जाएगा, क्योंकि उसमें प्रॉफिट भी हमें कमाना होता है। तो सौ हंड्रेड परसेंट की चीज़ को आपने एक सौ तीस परसेंट पे रखा और फिर उसमें आपने कितना डिस्काउंट दिया था, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया, यानी कि आपने एक सौ तीस प्रतिशत की चीज़ को एक सौ दस पॉइंट पाँच प्रतिशत में सेल कर दिया। ठीक है, तो आपका जब भी हम प्रॉफिट चेक करेंगे तो भाई कॉस्ट प्राइस से करेंगे ना, जितनी हमारी लागत थी और जितने हमने बेच दिया। एमआरपी तो हमने वैसे ही रख देते हैं कि हाईएस्ट मैक्सिमम रिटेल प्राइस जिसमें हमारा प्रॉफिट आ जाए। तो आपने सौ रुपये की चीज़ को एक सौ दस पॉइंट पाँच में बेचा तो आपको एक दस पॉइंट पाँच प्रतिशत का प्रॉफिट हो जाएगा।
ठीक है, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन और देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल सा है। यहाँ पे बोला जा रहा है एक व्यक्ति ने एक पंखा अंकित मूल्य से 30% कम पर खरीदा तथा अंकित मूल्य से 30% अधिक पर बेच दिया, तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ। देखिए, जब एक व्यक्ति पंखा खरीदते समय भी 30% का प्रॉफिट कमा रहा है और बेचते समय भी 30% का प्रॉफिट कमा रहा है, तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ। मैं ये चीज़ क्यों बोल रहा हूँ कि 30% का प्रॉफिट खरीदते समय और बेचते समय दोनों समय कमा रहा है, क्योंकि एक व्यक्ति ने एक पंखा अंकित मूल्य से 30% कम पर खरीदा। अगर वो अंकित मूल्य से 30% कम पर खरीद रहा है तो वो उसके लिए प्रॉफिट होगा, खरीदने वाले के लिए प्रॉफिट होगा, सेल करने वाले के लिए लॉस होगा। ये भी आपको थोड़ा सा सोचना है, अपने दिमाग में ही सोचिए कि जब भी कोई डिस्काउंट देता है तो डिस्काउंट देने वाले के लिए तो वो लॉस होता है, बट जो खरीदने वाला होता है उसके लिए वो प्रॉफिट होता है। समझिए? तो यहाँ पे यही चीज़ बोली जा रही है कि पंखा अंकित मूल्य से उसने 30% कम पर खरीदा तथा उसने फिर वो बेच भी दिया, तो अंकित मूल्य से 30% अधिक पर बेच दिया, तो उसने खरीदते समय भी 30% का प्रॉफिट कमा लिया और बेचते समय भी 30% का प्रॉफिट कमा लिया, तो बताओ उसका लाभ प्रतिशत कितना है। तो दोनों परसेंटेज को एक बना दिए तो उसका ओवरऑल परसेंटेज आ जाएगा। दोनों परसेंटेज को कैसे बनाएंगे एक, देखिए 30% प्रॉफिट उसका और 30% दोनों को प्लस करेंगे, प्लस 30 मल्टीप्लाई 30 अपॉन में हंड्रेड, तीन तिया नौ और तीस और तीस साठ, यानी कि ये हो जाएगा आपका 69% का प्रॉफिट आंसर आ जाएगा। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है एक धूर्त व्यापारी किसी सामान को 800 रुपये में खरीदकर उसका मूल्य 1200 रुपये अंकित करता है। मतलब कि 800 रुपये में खरीदता है, खरीदने वाला प्राइस कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय प्राइस, और उसे 1200 रुपये उस पर अंकित करता है यानी कि एमआरपी 1200 हो गया। फिर बोला जा रहा है तथा अंकित मूल्य पर उसने 10% की छूट भी देने के प्रावधान बना रखा है। तो एमआरपी पे अगर वो 10% की छूट देता है तो 1200 का आप 10% निकालिए, 1200 का 10% दोस्तों 120 आ जाएगा। अब एमआरपी पे जब वो 120 पर 120 रुपये की डिस्काउंट दे देगा तो उसका सेलिंग प्राइस क्या बचेगा, यानी कि उसको प्राइस एक्चुअली मिलेगा क्या कितना सेल करने के बाद में। तो आप डिस्काउंट देंगे 10% का 120 माइनस करेंगे 1200 में से 1080 आ जाएगा, तो सेलिंग प्राइस 1080 हो जाएगा। प्रावधान बना रखा है, बताओ उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, ये आपको बताना है। बताओ कुल कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, उसको कितना प्रॉफिट हुआ, ये आपको बताना है। तो देखिए 800 रुपये की चीज़ को उसने 1080 में बेच दिया, तो यहाँ से यहाँ तक कितना प्रॉफिट हुआ, 280। भाई समझ में आया ना, 800 रुपये की चीज़ उसने खरीदी थी, एमआरपी उसने 1200 रखा, 10% की छूट दी, छूट दी जाती है एमआरपी पे, एमआरपी का आपने 10% निकाला 120, अब 1200 में से 120 माइनस किया तो आपने सेल कितने में किया, 1080 में। 800 रुपये की चीज़ को आपने 1080 में बेच दिया, यानी कि 280 रुपये में ज़्यादा बेच दिया। प्रॉफिट किस पे निकलता है आप मुझे बताइए, प्रॉफिट हमेशा सीपी पे निकलता है।
भाई प्रॉफिट तो हम एमआरपी पे नहीं निकाल सकते ना, एमआरपी पे केवल डिस्काउंट निकलता है और जो प्रॉफिट और लॉस होता है वो हमेशा सीपी पे निकलता है। जब भी आप प्रॉफिट निकालेंगे तब भी आप सीपी पे निकालेंगे, लॉस निकालेंगे तब भी सीपी पे निकालेंगे, यानी कि क्रय प्राइस पे निकालेंगे, बट जो डिस्काउंट होगा वो आप एमआरपी पे निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें निकालना है प्रॉफिट, क्योंकि 800 से बढ़ के 1080 में आपने बेच दिया, 280 रुपये में अधिक बेचा है, तो इसका मतलब 280 रुपये का आपको प्रॉफिट हुआ। तो 280 अपॉन में कितना आ जाएगा, 800 और गुणा कर देंगे 100 से, तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, 8 से 280 जाएगा 35 बार, यानी कि आपको 35% का लाभ हो गया। दोस्तों आशा करता हूं कि ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा भाई, ठीक है, किसी को कोई डाउट नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रीचा ने कोई वस्तु इसकी सूची मूल्य से चार बटे पाँच पर खरीदी तथा इसे सूची मूल्य से 20% अधिक बेचा। रीचा का लाभ प्रतिशत था। देखिए यहाँ पे जो बटे में वैल्यू लिखी है ना, इस पे पूरा का पूरा क्वेश्चन खेला जाएगा। ये कैसे खेला जाएगा, रीचा ने कोई वस्तु को सूची मूल्य, देखिए सूची मूल्य भी आपका एमआरपी होता है, ये थोड़े ना जो मैं बोल रहा हूँ बार बार टर्म्स बोल रहा हूँ, इनको आप लिख लीजिए। सूची हुआ, अंकित मूल्य हुआ, एमआरपी हुआ, ये कुछ भी आपको दे सब एमआरपी होते हैं। तो रीचा ने किसी वस्तु को सूची मूल्य के चार बटे पाँच पर खरीदा। देखिए जिसका नाम लिया जाता है ना सूची मूल्य के चार बटे पाँच पर, तो इसका मतलब जो रीचा ने जो वस्तु खरीदी है वो चार रुपये में खरीदी है और उसका एमआरपी था पाँच में, तो एमआरपी आपने पाँच लिख लिया, कॉस्ट प्राइस उसका चार है, बोला जा रहा है खरीदा, इसे सूची मूल्य से बीस परसेंट अधिक पर बेचा। अगर इसको सूची मूल्य से बीस परसेंट अधिक पर बेचूंगा तो भाई अगर मैं सूची मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक पे बेचता हूँ तो इसका मतलब जो आपका सूची मूल्य है उसका आप बीस प्रतिशत निकालेंगे। सूची मूल्य आपका पाँच है, पाँच का आपने बीस प्रतिशत निकाला तो बीस बटे सौ करेंगे, बीस से जाएगा ये पाँच बार और पाँच से पाँच कटेंगे एक आ जाएगा, यानी कि आपने एमआरपी से एक और बढ़ा के बेचा है। तो इसका मतलब भाई आपने पाँच से बढ़ा के बेचेंगे तो कितना में बेचेंगे, छः में, ठीक है, क्योंकि आप पाँच का ये हमारा एमआरपी है, इसका आपने बीस प्रतिशत निकाला तो एक आ गया। अब एक और बढ़ा के बेचेंगे यानी कि सेलिंग प्राइस आपका सिक्स हो गया, तो आप चार रुपए की चीज़ को जब छः में बेचेंगे तो कुल मिला के कितना, टू का प्रॉफिट हुआ। पूछा जा रहा है कि रीचा का लाभ प्रतिशत बताइए। अब लाभ प्रतिशत किस पे निकलता है, मैंने बताया था ना प्रॉफिट और लॉस दोनों ही आपके कॉस्ट प्राइस पे निकलते हैं। तो आप दो बटे चार करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे, क्योंकि दो का आपको प्रॉफिट हुआ है चार की वस्तु पर, तो दो बटे चार गुणा सौ, दो से चार जाएगा दो बार और दो से सौ कट जाएगा पचास बार, यानी कि ओवरऑल आपको यहाँ पे परसेंट पचास परसेंट का प्रॉफिट हो गया है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ भाई आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एक व्यवसायी द्वारा बिक्री की वस्तु पर तीन सौ रुपये, ये तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये मूल्य अंकित किया जाता है। एमआरपी आपको तीन सौ रुपये दे दी गई, एकदम लिखते रहिए जिससे कुछ कन्फ्यूजन ना हो और दूसरी बार क्वेश्चन रीड ना करना पड़े। तो एमआरपी आपको तीन सौ रुपये दे दी गई, ठीक है, तथा उस पर पच्चीस परसेंट देने के बाद वह पच्चीस परसेंट छूट होगा भाई यहाँ पे। पच्चीस परसेंट छूट देने के बाद वह बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत लाभ प्राप्त करता है। तो वस्तु की कीमत क्या है, यानी कि सीपी आपको बताना है। यहाँ पे एमआरपी तीन सौ दे दी, बोला जा रहा है जब पच्चीस परसेंट की मैं इस एमआरपी पर पच्चीस परसेंट का छूट दे देता हूँ, उसके बाद भी मैं इस पर बारह पॉइंट पाँच का प्रतिशत का लाभ कमाता हूँ। इसका मतलब जब मैं तीन सौ रुपये का पच्चीस प्रतिशत निकाला तो पिछहत्तर आया, तो मैंने इसमें से पिछहत्तर रुपये माइनस करके बेचा। भाई पच्चीस परसेंट का discount दिया ना, तो तीन सौ में से पिछहत्तर माइनस करेंगे तो दो सौ पच्चीस, तो आपने दो सौ पच्चीस में बेच दिया। तीन सौ रुपये की एमआरपी वाली चीज़ को आपने दो सौ पच्चीस में बेच दिया और उसमें भी आप बारह पॉइंट पाँच का प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो अब ये जब दो सौ पच्चीस में बेच रहे हैं तो इसमें बारह परसेंट का प्रॉफिट है, तो एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत हो जाएगा। एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत का मतलब है दोस्तों हंड्रेड प्लस बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। भाई सीपी तो हमारी हंड्रेड परसेंट होती है ना, और उसमें बारह प्रतिशत का प्रॉफिट, तो ये जो वैल्यू आपकी लिखी है दो सौ पच्चीस, ये एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है वस्तु की कीमत क्या है, यानी कि आपको सीपी निकालनी है। सीपी कितनी होती है, यानी कि क्रय प्राइस आपके हंड्रेड परसेंट होते हैं। अगर आपको एक सौ बारह पॉइंट पाँच की वैल्यू पता है तो आप हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं मल्टीप्लाई करके। तो दो सौ पच्चीस को आप एक सौ बारह पॉइंट पाँच से भाग करेंगे, ठीक है, ये कितनी बार चला जाएगा, दो बार, और उस हंड्रेड की मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ, यानी कि दो सौ रुपये की वस्तु की कीमत थी वो जिस जो कि आपने दो सौ पच्चीस रुपये में बेच दिया, और इसकी वजह से आप इसमें बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत का प्रॉफिट कमा रहे हैं। एमआरपी कितना दिया गया था, तीन सौ। सारी चीज़ क्वेश्चन में थी, बस थोड़ा सा आपको अपना दिमाग का यूज करना है, हल्का सा ही करना है, कुछ ज़्यादा नहीं, बस एक बार चीज़ों को समझ लीजिए। बाकी चीज़ें तो आप जब क्वेश्चन को सोल्व करेंगे अपनी बुक से या फिर कहीं से भी तो आप ईजिली कर लेंगे। समझ में आ रहा है तो बताते रहिए। एक क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, एक पेन का अंकित मूल्य बारह रुपये है, इस पर पंद्रह परसेंट की, पंद्रह परसेंट का बटा दिया जाता है, छूट दी जाती है, डिस्काउंट, एक दूसरा बटा भी दिया जाता है, यानी कि इस पर दो डिस्काउंट दिए जाते हैं। बारह रुपये का एक पेन है, उस पर दो डिस्काउंट दिए जाते हैं। पहला डिस्काउंट तो बता दिया उन्होंने पंद्रह परसेंट का, दूसरा बटा भी दिया जाता है जो कि हमें नहीं पता, जिससे पेन का विक्रय मूल्य, लास्ट में इसका विक्रय मूल्य बता दिया कि आठ पॉइंट सोलह रुपये में होता है। तो उस-, उसमें दूसरा बटा कितना दिया गया था ये आपको बताना है। देखिए आप बारह रुपये की चीज़ पे दो डिस्काउंट देंगे, एक तो पंद्रह परसेंट का, फिर एक और डिस्काउंट देंगे, और जब डिस्काउंट देने के बाद में फाइनल वैल्यू बचेगी वो आठ पॉइंट सोलह होगी। तो इन्होंने क्या किया, बारह परसेंट की, अ, वैल्यू पर बा-, बारह रुपये के पेन पर आपने पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट बताया, दूसरा प्रॉफिट पूछा है आपसे कि दूसरा प्रॉफिट कितना था। तो सबसे पहला प्रॉफिट आप निकाल लीजिए, बारह का आप पंद्रह परसेंट निकालेंगे वन पॉइंट एट, यानी कि आपने जब पहला डिस्काउंट दिया होगा तो बारह पॉइंट, अ, बारह में से वन पॉइंट एट को माइनस करके जो वैल्यू बचेगी वो कितनी बचेगी, दस पॉइंट दो।
ठीक है, क्योंकि ये पहला डिस्काउंट आपने पंद्रह परसेंट का दे दिया। अब आपके पास दस पॉइंट दो की जो वैल्यू बच गई है उस पेन की, बट आपने इसको बेचा कितने में, आठ पॉइंट सोलह में, तो ये जो डिफरेंस है इसका भी डिस्काउंट दिया गया होगा। तो दस पॉइंट दो का आठ पॉइंट सोलह में से माइनस करेंगे तो दो पॉइंट, दो पॉइंट जीरो चार का आपने डिस्काउंट दिया होगा। डिस्काउंट किस पे दिया जाएगा, एमआरपी पे। और अभी इसका एमआरपी जो है वो दस पॉइंट दो है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू का एमआरपी क्या रहेगा, बट पहला डिस्काउंट तो आपने बारह पे दे दिया, दूसरा डिस्काउंट जब दिया जाएगा तो वो जो बची हुई वैल्यू होगी उस पर तो दिया जाएगा। तो दस पॉइंट दो आपकी बची हुई है और इस पर आपका सेलिंग प्राइस है आठ पॉइंट सोलह, तो अभी आप दो पॉइंट चार इस दस पॉइंट दो पे निकालेंगे तो दो पॉइंट जीरो चार अपॉन में दस पॉइंट टू जीरो ये आ जाएगा। यहाँ पे मतलब पॉइंट से पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो बढ़ा लेंगे भाई, तो दो सौ चार को आप भाग करेंगे एक हज़ार बीस से तो पाँच बार जाएगा, और पाँच से आप ये कट कर देंगे सौ तो कितना चल जाएगा बीस परसेंट, यानी कि आपने बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया है दूसरे वाला। पहला डिस्काउंट आपका पंद्रह परसेंट का था और दूसरे वाला डिस्काउंट बीस परसेंट का था। समझ में आ गया? समझ में आता रहे तो बताते रहिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, <clears throat> किसी व्यापारी ने बिक्री के समय सी-, अ, सिले सिलाए वस्त्रों के मूल्य पर पच्चीस परसेंट की छूट देने की घोषणा की है। यदि कोई खरीदार चार सौ रुपये की छूट लेना चाहता है तो उसे तीन सौ बीस रुपये मूल्य वाली कितनी कमीजें खरीदनी होगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए पूरा क्वेश्चन जो बताया गया है इसमें ही सारी चीज़ें हैं। किसी वस्तु, किसी व्यापारी ने बिक्री के समय सिले सिलाए वस्त्रों पर पच्चीस परसेंट की छूट देने का घोषणा की है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। यदि कोई खरीदार चार सौ रुपये की छूट लेना चाहते हैं, भाई मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मुझे चार सौ रुपये की छूट लेनी है, ठीक है, और वो पच्चीस परसेंट की छूट देते हैं सिले सिलाए वस्त्रों पे, तो यहाँ पे उसे तीन सौ बीस रुपये की कितनी शर्ट खरीदनी पड़ेगी, तीन सौ बीस रुपये वाली, यानी कि एक शर्ट का प्राइस तीन सौ बीस होगा, तो तीन सौ बीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस वाली कितनी शर्ट खरीदनी होगी कि उसको चार सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाए, पूरी छूट चार सौ रुपये की हो। तो आप ये देखिए तीन सौ बीस रुपये पे एक पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट कितना आ जाएगा, अस्सी रुपये का। यानी कि जब आप एक शर्ट खरीदेंगे तो आपको अस्सी रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। तो चार सौ रुपये का डिस्काउंट लेने के लिए, चार सौ रुपये की छूट लेने के लिए आपको कितनी शर्ट खरीदनी पड़ेगी, चार सौ को अस्सी से भाग कर देंगे, पाँच कमीजें खरीदनी होगी अगर आप चाहते हैं चार सौ रुपये का डिस्काउंट लेना। ठीक है दोस्तों, अगर ये भी समझ में आ गया है तो बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट लग रहा है, कुछ समझ में नहीं आया तो आप वो भी मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।